Hello friends, welcome to my channel Indian Youtuber Reena. आज हम फेस मास्क बनाएँगे। उसके लिए हम इस तरह से कपड़ा ले लेंगे। ये मैंने कॉटन का कपड़ा लिया है। इसकी मैंने लंबाई ली है यहाँ से 12 इंच और चौड़ाई ली है मैंने यहाँ से 12 इंच। लंबाई भी हम इसकी 12 ले लेंगे और चौड़ाई भी हम इसकी 12 ले लेंगे। अब हमने इस कपड़े को गोलाई में कट करना है। हम इसे किसी प्लेट की हेल्प से भी इस तरह से गोल शेप में कट कर सकते हैं। इसे यहाँ से ऐसे निशान लगाकर और फिर इसे हम यहाँ से कट कर लेंगे। दूसरा तरीका है इसे गोल कट करने का। ये इस तरह से हम पहले बीच में से ऐसे फोल्ड कर लेंगे, फिर हम इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, फिर एक बार और फोल्ड कर लेंगे इसे, ये ऐसे। अब हम यहाँ से जो हमारा ये कॉर्नर है यहाँ से इसकी लंबाई देखेंगे, ये हमारी छः इंच है और यहीं कॉर्नर पर हम इंची टेप को रखते हुए यहाँ से छः छः इंच पर निशान लगा लेंगे। यहाँ से हम कॉर्नर पर ही रखेंगे और इंची टेप को घुमाते जाएँगे और यहाँ से हम ऐसे छः इंच पर निशान लगा लेंगे। अब हम इन निशानों को मिला देंगे ये ऐसे और फिर हम इसे कट कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा ऐसे गोलाई में कट हो जाएगा। अब हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे एक बार और फिर एक बार और फोल्ड करेंगे। ये हमने दो बार फोल्ड करना है। बराबर मिलाकर इसे रखेंगे ये ऐसे। अब जो हमारा ये कॉर्नर है यहाँ से हमने एक इंच पर निशान लगाना है नीचे की तरफ, ये एक इंच पर, और यहाँ से कॉर्नर से यहाँ भी एक इंच पर निशान लगा लेंगे ये ऐसे, और इसे ऐसे मिला देंगे और यहाँ से कट कर लेंगे। ये ऐसे कट हो गया। यहाँ से ये कट करने के बाद अब जो ये हमारी खुली हुई साइड है यहाँ से हमने यहाँ ये जो गोल शेप जा रही है हमारी, यहाँ से हमने दो इंच पर निशान लगाना है ये ऐसे यहाँ से। और अब हम ये जो हमने कट किया है यहाँ से और इस निशान को आपस में ऐसे थोड़ी सी गोल शेप देते हुए ऐसे मिला लेंगे ये ऐसे, और अब हम इसे यहाँ से कट कर देंगे।
ये ऐसे, ये हमारा इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए, दो पीस हमारे ये ऐसे आ जाएँगे इस तरह से।
फ़ोटो खींचने।
अब ये कट होने के बाद हम ये दोनों पीस एक दूसरे के ऊपर रख लेंगे। ये हमने सीधे से सीधा मिलाकर रखना है। ये अंदर की साइड हमारे सीधे होने चाहिए और ये जो हमारी गोल शेप आ रही है, यहाँ से हम ऐसे सिलाई कर लेंगे। ये सिलाई करने के बाद अब हम यहाँ छोटे छोटे कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद अब हम इसे ऐसे सीधा कर लेंगे और ये हमने जो सिलाई की है, ये सिलाई से सिलाई मिलाएँगे, ये ऐसे। ये ऐसे सिलाई से सिलाई मिलाकर ऐसे रख लेंगे और यहाँ से स्टिच करेंगे, ऐसे, यहाँ से। यहाँ से सिलाई लगाने के बाद अब ये जो दो हमारी साइड्स खुली हैं यहाँ से यहाँ से एक तरफ़ से हम इसे सीधा कर लेंगे। ये देखिए मैंने इसे सीधा कर लिया और ये हमारा ऐसे है। और अब हम जो ये साइड्स हैं इसे थोड़ा थोड़ा अंदर फोल्ड कर लेंगे यहाँ से, ये ऐसे। और यहाँ हमने इलास्टिक लगानी है। इस तरह से हम दो इलास्टिक ले लेंगे, दो पीस चाहिए हमें इलास्टिक के। और इसकी मैंने यहाँ से लंबाई ली है साढ़े छः इंच, साढ़े छः इंच लंबी हम इलास्टिक ले लेंगे दो। और इसे हम यहाँ इसके अंदर रखेंगे, एक इस कॉर्नर पर और एक इस कॉर्नर पर, इस तरह से अंदर रख लेंगे और यहाँ सिलाई लगाएँगे। इलास्टिक पर हमने यहाँ कॉर्नर पर अच्छे से दो तीन बार सिलाई लगानी है ताकि हमारा ये निकल ना जाए। इस तरफ़ भी हम इसी तरह से फोल्ड करके अंदर की तरफ़ और दूसरे वाली जो हमने इलास्टिक कट की है वो यहाँ इसके बीच में डालकर इसे भी यहाँ से स्टिच कर लेंगे। ये देखिए मैंने दोनों तरफ़ इलास्टिक लगा ली और ये हमारा मास्क बनकर तैयार है। ये देखिए, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलना।